हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Dr Navin Agrawal. मैं एक इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजिस्ट और गुजरात के वलसाड और वापी एरिया में प्रैक्टिस करता हूं। आज आपके लायक इंपॉर्टेंट और यूजफुल टॉपिक, आज हम बात करेंगे उन ड्रिंक्स या उन द्रव्य पदार्थों के बारे में या उन पेय पदार्थों के बारे में जिनको पीने से या जिनको यूज़ करने से आपका cholesterol लेवल्स कम हो जाएगा। हमने ऑलरेडी काफ़ी वीडियोस किए हैं जिस बारे में, जिसमें हमने बात की है कि कौन-कौन सी चीज़ों को लेने से आपका cholesterol लेवल बढ़ता है। ऑब्वियसली उनका पर्पज़ यही होता है कि उन चीज़ों को आप कम लेंगे तो cholesterol लेवल्स आपका कंट्रोल करने में मदद मिलेगी। काफ़ी ज़्यादा लोगों ने हमसे ये रिक्वेस्ट की कि आप ये तो बता रहे हो कि क्या-क्या चीज़ों को लेने से cholesterol लेवल बढ़ जाता है, पर ये भी बताइए कि कौन-कौन सी चीज़ों को लेने से cholesterol कम हो सकता है, क्या क्या ऐसी भी चीज़ें हैं जो cholesterol लेवल को कम करने में मदद करती है। तो आज का टॉपिक डेडिकेटेड है उन क्वेश्चंस और क्वेरीज के लिए। आज स्पेसिफिकली हम बात करेंगे उन ड्रिंक्स के बारे में जो cholesterol लेवल को कम करने में थोड़ी बहुत मदद करती हैं। इसके बाद हम एंड में वो भी ड्रिंक्स के बारे में बात करेंगे जो cholesterol लेवल को बढ़ाती है और कुछ और टिप्स के बारे में बात करेंगे जो cholesterol लेवल को कम करने में आपकी मदद कर सकती है। ये टॉपिक काफ़ी इंटरेस्टिंग और यूजफुल होगा, इसलिए रिक्वेस्ट करूँगा कि इसे एंड तक देखें। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उन्हें रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को subscribe करें। जो लोग इस कंटेंट को इंग्लिश में देखना चाहते हैं उनके लिए recently doctor Naveen Agarwal cardio care English करके हमने चैनल स्टार्ट किया है, आप उस कंटेंट को इंग्लिश में भी देख सकते हैं। यदि आपकी कोई कमेंट्स, क्वेरी, सजेशन है या कोई और टॉपिक्स पर आप चाहते हैं वीडियोज़ बनाएं, नीचे कमेंट सेक्शन में उनके बारे में बता सकते हैं। आप उस कंटेंट को, आप इसके क्वेश्चंस या क्वेरीज को हम सॉर्ट आउट करने का प्रयास करेंगे, आपके टॉपिक्स पर हम वीडियोस बनाने का प्रयास करेंगे, आपके पेशेंट रिलेटेड क्वेरीज को भी जितना टाइम परमिट करेगा हम उस हिसाब से आंसर करने का ज़रूर प्रयास करेंगे। आते हैं आज का टॉपिक पर। आज का टॉपिक है कौन-कौन से ड्रिंक्स से आपका cholesterol लेवल कम होता है। कोई भी ओट मिल्क हो या कोई भी सोया बेस्ड ड्रिंक हो तो ये ldl लेवल्स को कंपेरेटिवली कम करती है, hdl लेवल्स को बढ़ाती है। ये कंपेरेटिवली cholesterol रिड्यूसिंग ड्रिंक माना जाता है। ओट से बनी हुई मिल्क या ओट से बनी हुई ड्रिंक्स या सोया से रिलेटेड ड्रिंक्स कंपेरेटिवली हेल्दी माना जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट ड्रिंक है green tea. Green tea में काफ़ी एंटीऑक्सीडेंट्स होता है जैसे कि कैटेचिन्स और एपिगैलो गैलिन कैडलेट, एपिगैलो कैटेचिन गैलेलेट। ये बेसिकली बहुत पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट्स है जो हेल्थ के लिए अच्छे माने जाते हैं। और एक स्टडी थी जिसमें लगभग 56 डेज तक इन पदार्थों को पेशेंट को दिया गया, तो उन्होंने पाया था कि लगभग bad cholesterol का रिडक्शन 14% तक देखा गया था। और कंपेरेटिवली अगर आ, कोई पेशेंट्स को बहुत ज़्यादा देर तक भी प्रोडक्ट दिया जाए तो कंपेरेटिवली लगभग 30% तक भी cholesterol लेवल्स का रिडक्शन इसमें देखा जा सकता है। आ, इसी स्टडी में ये डिमॉन्स्ट्रेट किया, किया था। ब्लैक टी का भी अच्छा इंपैक्ट होता है, लेकिन ब्लैक टी का जो ग्रीन वेरिएंट है उसके कंपैरिजन में थोड़ा कम इफेक्ट होता है, क्योंकि उसमें जो कैटेचिन्स है वो कंपेरेटिवली कम होते हैं और उनके जो कैटेचिन्स है उनका बॉडी का अब्जॉर्प्शन पैटर्न भी अलग है, इसलिए green tea ज़्यादा इफेक्टिव है इसमें ब्लैक टी के कंपैरिजन में। मिल्क टी कंपेरेटिवली जब आप रूटीन चाय पीते हैं वो ये काम नहीं करती है, क्योंकि रूटीन चाय में वो एंटीऑक्सीडेंट्स है वो पदार्थ नहीं होते जो green tea में मिलते हैं। Green tea simply एक अलग तरह का ही पदार्थ है जिससे बनाया जाता है, वो सिंपल अपनी जो चाय हम रेगुलर लेते हैं उससे अलग तरह का एक ऑर्गेनिक सब्सटेंस है।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है soya milk. Soya milk comparatively cholesterol levels को कम करने में मदद करता है। ज़्यादातर ही जितना कम प्रोसेस्ड हो, जितना ज़्यादा इसमें सॉल्ट, शुगर्स और फैट्स वगैरह नहीं डाले गए हों, उतना ज़्यादा अच्छा माना जाता है। दो तीन से तीन सर्विंग अगर आप दिन भर में लेते हैं या एक सर्विंग आप ढाई सौ एम एल का लगभग सोया मिल्क पीते हैं तो कंपेरेटिवली आपके एल डी एल लेवल्स को कम करने में काफ़ी मदद करता है। तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में अगर आप लेते हैं सोया मिल्क को तो अच्छा है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सब्सटेंस है ओट ड्रिंक्स। ओट में कंपेरेटिवली बीटा ग्लूकन्स होता है जो कि एक जेलेटिन जैसा सब्सटेंस होता है। इसमें ये पेट के बाइल सॉल्ट्स के साथ इंटरेक्ट करता है, जिसकी वजह से जो cholesterol का अब्जॉर्प्शन है उसको अफेक्ट करता है। ओट ड्रिंक्स जैसे कि ओट मिल्क है वो कंसिस्टेंट लेवल पर cholesterol रिडक्शन करते हैं। इनका cholesterol रिडक्शन पैटर्न जो है वो कंपेरेटिवली ओट प्रोडक्ट्स जो हम लेते हैं या सॉलिड ओट लेते हैं उससे ज़्यादा अच्छा है। ऑन एन एवरेज लगभग आप ढाई सौ एम एल अगर ओट मिल्क एक बार में पीते हैं तो लगभग एक ग्राम बीटा ग्लूकन मिलता है और जितना ज़्यादा बीटा ग्लूकन आप लेते हैं वो cholesterol लेवल्स को कम करने में मदद करता है। आ, ये बॉडी के फाइबर्स के कंटेंट को भी बढ़ाता है, इसलिए ओट बेस्ड ड्रिंक अगर आप लेते हैं तो वो डाइजेशन के लिए भी अच्छा है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट ड्रिंक है टोमेटो जूस, यानी टमाटर का रस। टोमेटो के रस में ldl cholesterol को कम करने वाला लाइकोपिन पदार्थ होता है, इसलिए जितना ज़्यादा आप टमाटर का जूस लेते हैं वो आपके लाइकोपिन लेवल्स को बढ़ाता है और आपके एलडीएल लेवल्स को कम करता है। इसके अलावा इसमें आ, कुछ और पदार्थ भी होते हैं जो बॉडी के फाइबर कंटेंट को बढ़ाते हैं, बॉडी के नाइसिन को भी बढ़ाते हैं। इसलिए ये कंटेंट ऑन एन एवरेज माना गया है कि लगभग एक स्टडी हुई थी जिसमें उन्होंने लगभग 25 फीमेल्स को 280 एम एल ये दिया था लगभग दो महीने तक, और उन पेशेंट्स में उनको आ, उनका बॉडी वेट भी कम होते देखा गया था और उनका ldl cholesterol levels को भी कम होते देखा गया था। तो ऑन एन एवरेज आपको दिन भर में लगभग ढाई सौ से तीन सौ एम एल टमाटर का रस अगर आप पी सके तो अच्छा है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट ड्रिंक है बेरी स्मूदीज़। बेरीज काफ़ी वीडियोस में मैंने भी बोला है कि इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स और फाइबर ज़्यादा रहते हैं। आप, आप स्ट्रॉबेरी लेते हैं, ब्लैकबेरी, रासबेरी या ब्लूबेरी जो भी लेते हैं उसमें कंपेरेटिवली फाइबर कंटेंट काफ़ी ज़्यादा होता है। अगर दो मुट्ठी भर की आप बेरीज लेते हो तो उसमें लगभग 80 ग्राम फाइबर कंटेंट होता है, और इसको अगर आप इसका स्मूदी बना के आधा कप लगभग लो फैट मिल्क या दही के साथ या आ, पानी के साथ अगर आप इसको ड्रिंक बनाते हैं तो ये आपके बॉडी के कैलोरीज को भी कम करता है, फैट को भी कम करता है, फाइबर कंटेंट को भी बढ़ाता है और ldl cholesterol levels को कम करता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट ड्रिंक है कोई भी ड्रिंक जो फोर्टिफाइड ड्रिंक्स होती है जिसमें स्टेरॉल्स और स्टेनॉल्स या प्लांट बेस्ड स्टेरॉल्स होते हैं। बेसिकली ये फोर्टिफाइड ड्रिंक्स इंडिया में उतने ज़्यादा अवेलेबल नहीं है, पर फॉरेन कंट्रीज़ में फोर्टिफाइड प्लांट बेस्ड स्टेरॉल्स कोई भी दही बेस्ड ड्रिंक्स या जूसेस या मिल्क वगैरह में डाला जाता है। ऑन एन एवरेज ये रिकमेंडेड रहता है कि दिन भर में आ, लगभग 1.3 ग्राम स्टेरॉल्स और 3.4 ग्राम स्टेनॉल्स ले दिन भर में अगर आप लेते हैं तो आपके cholesterol लेवल को कम करने में मदद करता है। इंडिया में ये चीज़ इतनी ईजी अवेलेबल नहीं है, पर maybe over a period of time ये सारी चीज़ें भी अवेलेबल हो सकती हैं। स्टेरॉल बेस्ड प्लांट एक्सट्रैक्ट्स अपने यहाँ पे भी अवेलेबल हो सकते हैं। अभी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट है cocoa based drinks. Cocoa based drinks में अगर आप ज़्यादा अमाउंट में पीते हो तो उसमें कंपेरेटिवली अगर कोको कंटेंट ज़्यादा है तो वो आपके cholesterol लेवल्स को कम करता है कि उसमें कुछ फ्लेविनॉइड्स होते हैं जिसको अगर आप दिन भर में एक से दो बार अगर लेते हैं, फोर फिफ्टी मिलीग्राम का ड्रिंक अगर आप इसमें लेते हैं तो ये hdl लेवल्स को कम करता है, एलडीएल लेवल्स को, hdl को बढ़ाता है, एलडीएल लेवल्स को कम करता है, bad cholesterol को कम करता है और इसमें comparatively high level of mono unsaturated fatty acids रहता है जो कि आपके cholesterol लेवल्स को इंप्रूव करता है। नेक्स्ट है प्लांट बेस्ड स्मूदीज, यानी प्लांट एक्सट्रैक्ट के साथ अगर आप दूध और मिल्क को, ओट मिल्क या रेगुलर मिल्क को मिला करके अगर ड्रिंक बनाते हैं तो उसमें भी काफ़ी पौष्टिक सब्सटेंसेस रहता है जो कि आपके एलडीएल लेवल्स को कम करेगा। इसको बनाने के लिए लगभग ढाई सौ एम एल ओया, ओट मिल्क या सोया का मिल्क अगर आप लेते हैं और उसमें आ, केला डाल सकते हैं, अंगूर डाल सकते हैं, प्रून्स डाल सकते हैं, वाटरमेलन डाल सकते हैं, आम डाल सकते हैं, उसका स्लाइस, प्लम्स डाल सकते हैं, आ, केल एक साग होता है वो आप डाल सकते हैं और इसमें अगर पंपकिन एक्सट्रैक्ट या पंपकिन का प्यूरी अगर आप डालते हो, कद्दू का रस आप इसमें डालते हो, तो ये सारी चीज़ों को आप मिक्स करके ग्राइंडर में एक स्मूदी बना सकते हैं। ये एक तरह का ड्रिंक है जो आप घर पे प्रिपेयर कर सकते हो जिससे कंपेरेटिवली आपके cholesterol लेवल्स को कम करने में मदद मिलेगी। अब कौन-कौन सी ड्रिंक्स जिसमें high amount of saturated fats है उनको आपको अवॉइड करना चाहिए, ये ये cholesterol लेवल्स को बढ़ाती है, उस बारे में बात करेंगे। आपको कॉफ़ीज़ वगैरह को अवॉइड करना चाहिए जिसमें high amount of whipped cream, fat containing milk और क्रीमर्स हो। कोई भी ड्रिंक्स और स्मूदीज जिसमें कोकोनट या पाम ऑयल्स हो उनको आपको अवॉइड करना चाहिए। कोकोनट बेस्ड ड्रिंक्स को भी आपको अवॉइड करना चाहिए क्योंकि उसमें भी कंपेरेटिवली आपका फैट कंटेंट ज़्यादा होता है। आइसक्रीम बेस्ड ड्रिंक्स यानी कोई भी ड्रिंक में अगर आइसक्रीम डाला हुआ हो तो उसको आपको अवॉइड करना चाहिए। हाई फैट या फुल फैट मिल्क वाले ड्रिंक्स को आपको अवॉइड करना चाहिए। इसके अलावा कोई भी शुगर स्वीटेंड बेवरेजेस है, जैसे अगर जूसेस में, स्पोर्ट ड्रिंक्स में, एनर्जी ड्रिंक्स में, सोडा वगैरह में या कॉफ़ी वगैरह में भी अगर बहुत ज़्यादा शुगर डाला हो तो आपको अवॉइड करना चाहिए। हॉट चॉकलेट प्री पैकेज कोई ड्रिंक्स आते हैं या मिल्क वाले प्रोडक्ट्स में भी अगर शुगर ज़्यादा अमाउंट में डाला है तो ये सारी चीज़ों को आपको अवॉइड करना चाहिए। ये सारी चीज़ें आपका cholesterol लेवल्स को बढ़ाएंगी और आपकी हेल्थ के लिए अच्छी नहीं है। आ, थोड़े अमाउंट में अगर आप अल्कोहल को भी लेते हैं तो वो आपके hdl लेवल को कम करता है, लेकिन आप ज़्यादा अमाउंट में अगर अल्कोहल को ड्रिंक को लेते हैं, दिन भर में एक से दो ड्रिंक को से ज़्यादा अगर आप लेते हैं तो वो आपके लिए बेनिफिशियल नहीं है। cholesterol के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, लेकिन अदर पॉइंट ऑफ व्यू से भी वो आपके लिए अच्छा नहीं है, आपके लिवर को और हार्ट को डैमेज करेगा। इसलिए maximum one drink per day अगर आप लेते हैं तो आपका hdl लेवल्स को बूस्ट करता है। पर ऑब्वियसली इसके लिए हम ये नहीं रिकमेंड करते कि जो लोग नॉन अल्कोहलिक है वो भी पीना चालू कर दें, या जो लोग अल्कोहल एडिक्ट्स हैं वो बहुत ज़्यादा पीना चालू कर दें, वैसा हम रिकमेंड नहीं करते। आपको मिनिमम रखना है क्योंकि ये थोड़ा बहुत hdl अगर बढ़ा भी देगा लेकिन ओवरऑल लॉन्ग टर्म आपको कुछ खास फ़ायदा नहीं देगा।
इसके अलावा कुछ बोनस टिप्स मैं आपको कहूँगा कि कोई भी चीज़ जिसमें सैचुरेटेड फैट्स हो उनको आप कम करिए, चाहे वो एनिमल प्रोडक्ट्स हो जिसमें सैचुरेटेड फैट्स है, ट्रॉपिकल ऑयल्स हो, बेक्ड प्रोडक्ट्स हो, फ्राइड प्रोडक्ट्स हो, प्रोसेस फूड्स हो, ये सारी चीज़ों को आपको कम करना है जिससे आपका cholesterol लेवल कम होगा। शुगर वाली चीज़ों को कम करना है, डेली आपको एक्सरसाइज करना है, हेल्थी फ्रूट्स और वेजिटेबल्स खाना है, होल ग्रेन्स खाना है। आ, जितना फैट फ्री या लीन मीट्स को आप लेंगे उतना अच्छा है, जितना नट्स लेंगे उतना अच्छा है, पल्सेज या दालें लेंगे, वेजिटेबल ऑयल्स लेंगे तो उतना अच्छा है। लो फैट या फैट फ्री डेयरी प्रोडक्ट्स लेना चाहिए। फ्री जितना ज़्यादा फाइबर कंटेंट वाली चीज़ें लेंगे उतना अच्छा है। अल्कोहल और स्मोकिंग को कट डाउन करना चाहिए, अल्कोहल मिनिमम मात्रा में ले तो अच्छा है। बॉडी वेट को इंप्रूव करना है, हाइड्रेशन को इंप्रूव करना है, पानी ज़्यादा मात्रा में पीना है और डायबिटीज़ को कंट्रोल करना है। ये सारी ही चीज़ों को अगर आप करते हो तो आपको कंपेरेटिवली cholesterol लेवल्स को कंट्रोल करने में मदद मिलेगी। तो आज के टॉपिक में हमने बेसिक टिप्स पर बात की कि कौन-कौन सी चीज़ों से आपको cholesterol लेवल को कंट्रोल करने में मदद मिलेगी, कौन-कौन सी ड्रिंक्स हैं जो आपके cholesterol लेवल को मदद करती है कम करने में। और इसके अलावा हमने ये भी बात की कि कौन-कौन सी ड्रिंक्स उसको बढ़ाती हैं, तो डेफिनेटली सेकेंड वाले आ, जो चीज़ें बढ़ाने वाली चीज़ें उनको आपको कट डाउन करना है, तो डेफिनेटली आपको कुछ फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। यदि इस टॉपिक से संबंधित आपके कोई कमेंट्स, क्वेरी, सजेशंस है या कोई और टॉपिक्स पर आप चाहते हैं वीडियोस बनाए तो नीचे कमेंट सेक्शन में उनके बारे में बताइए। यदि आपके कोई पेशेंट रिलेटेड क्वेरीज भी है तो आप उसको नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, हम उन्हें भी सॉर्ट आउट करने का प्रयास करेंगे। अंत में मैं Dr Navin Agrawal तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा कहूँगा अपने इस टॉपिक को इन तक देखा। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उन्हें रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को subscribe करें। जो लोग इस कंटेंट को इंग्लिश में देखना चाहते हैं उनके लिए recently doctor Naveen Agarwal cardio care English करके हमने चैनल स्टार्ट किया, आप उस कंटेंट को इंग्लिश में भी देख सकते हैं। Thank you.